Good morning students, welcome to Shri Academy online study platform for class fifth. बच्चों, आज हम आप लोगों को हिंदी व्याकरण का पाठ पाँच, संज्ञा के विकार नामक पाठ को पढ़ाने के लिए उपस्थित हुए हैं। इसमें लिंग वचन कारक, लिंग वचन कारक, page twenty seven, twenty eight, thirty two, thirty three, thirty eight, thirty nine. प्रश्न एक, लिंग किसे कहते हैं? लिंग के कितने भेद होते हैं? उनके नाम लिखिए। उत्तर, शब्द के जिस रूप से उसके नर या मादा होने का ज्ञान हो उसे लिंग कहते हैं। लिंग के दो भेद होते हैं, पहला पुल्लिंग, दूसरा स्त्रीलिंग। प्रश्न दो, कुछ शब्द जो सदैव पुल्लिंग रहते हैं उनके पाँच उदाहरण दीजिए। उत्तर, भारत, चीन, आम, हिमालय, सोमवार सदैव पुल्लिंग में रहने वाले शब्द हैं। प्रश्न तीन, वचन किसे कहते हैं? उत्तर, संज्ञा या सर्वनाम शब्द के जिस रूप से उसकी संख्या का पता चले वह वचन कहलाता है। जैसे पेंसिल, स्त्री, चिड़िया, पुस्तकें, लड़का, बच्चे आदि। प्रश्न चार, वचन के कितने भेद हैं? उनके नाम लिखिए। उत्तर, वचन के दो भेद होते हैं, पहला एक वचन, दूसरा बहुवचन। प्रश्न पाँच, एक वचन व बहुवचन में अंतर स्पष्ट कीजिए। एक वचन शब्द के जिस रूप से उसके एक होने का पता चले वह शब्द के जिस रूप से उसके एक होने का पता चले वह एक वचन कहलाता है। जैसे भालू, बंदर, कपड़ा, चाबी, कीड़ा, पत्ता आदि। बहुवचन शब्द के जिस रूप से उसके एक से अधिक होने का पता चले उसे बहुवचन कहते हैं। जैसे कपड़े, स्त्रियाँ, चाबियाँ, पेंसिलें, बकरियाँ, कीड़े, पत्ते, पंखे आदि। प्रश्न छः, कारक की परिभाषा लिखिए। उत्तर, जिन शब्दांशों से संज्ञा अथवा सर्वनाम का संबंध वाक्य के दूसरे शब्दों के साथ जाना जाता है वे कारक कहलाते हैं। प्रश्न सात, कारक कितने प्रकार के होते हैं? उनके नाम लिखिए।
उत्तर, कारक आठ प्रकार के होते हैं। पहला कर्ता कारक, दूसरा कर्म कारक, तीसरा करण कारक, चौथा संप्रदान कारक, पांचवा अपादान कारक, छठवां संबंध कारक, सातवां अधिकरण कारक, आठवां संबोधन कारक। प्रश्न आठ, निम्न में अंतर स्पष्ट कीजिए। अ, कर्म कारक तथा अपादान कारक। उत्तर, जिस पर क्रिया का फल अथवा प्रभाव पड़े उसे कर्म कारक कहते हैं। इसका परसर्ग चिन्ह को होता है, जैसे मीना को दूध दो, रमा पुस्तक पढ़ती है। जिस शब्द चिन्ह से एक व्यक्ति या वस्तु का दूसरे से अलग होने का बोध हो उसे अपादान कारक कहते हैं। इसका परसर्ग चिन्ह से होता है, जैसे पेड़ से फल गिरा, उसने जेब से पेन निकाला। ब, कर्म कारक तथा संप्रदान कारक। उत्तर, कर्म कारक की पहचान के लिए क्रिया के साथ किसे या क्या लगाकर प्रश्न पूछा जाता है, जबकि संप्रदान कारक की पहचान के लिए क्रिया से पहले किसके लिए लगाया जाता है। जैसे मीना को दूध दो में कर्म कारक है तथा मीरा बबलू के लिए साइकिल लाई में संप्रदान कारक है। नीचे दिए गए वाक्यों में रेखांकित शब्दों के लिंग बदलकर पुनः वाक्य लिखिए। क, बालक पुस्तक पढ़ता है तो बालिका पुस्तक पढ़ती है। ख, सेठ जी को मिठाई खाना पसंद है, सेठाइन को मिठाई खाना पसंद है। ग, गायक गाना गाता है, गायिका गाना गाती है। घ, मेरा पड़ोसी मुझे बहुत परेशान करता है, मेरी पड़ोसिन मुझे बहुत परेशान करती है। अंगा, अध्यापक श्याम पट पर लिख रहे हैं, अध्यापिकाएँ श्याम पट पर लिख रही हैं। चौथा, कोष्ठकों में से उपयुक्त शब्द छांटकर रिक्त स्थान भरिए। क, मेरा भाई बहुत बुद्धिमान है, भाई बहन में से भाई भरेंगे। ख, धोबिन कपड़े साफ धोती है, धोबी धोबिन में से धोबिन भरेंगे। ग, लता मंगेशकर एक अति उत्तम गायिका हैं, गायक और गायिका में से गायिका भरेंगे। घ, सीता बहुत आज्ञाकारी है, आज्ञाकारी आज्ञाकारिणी में से आज्ञाकारिणी भरेंगे, सीता बहुत आज्ञाकारिणी है।
अंगा, माली पौधे लगा रहा है। माली और मालिन में माली भरेंगे, माली पौधे लगा रहा है। पांचवा, सही विकल्प पर सही का चिन्ह लगाइए। क, स्वामिनी शब्द में प्रत्यय है अ ई ब इनी स नी, ब इनी, इनी पर सही का निशान लगाना है। ख, जनक का स्त्रीलिंग होगा अ जनकी, ब जननी, स जानकी। ब जननी, जननी पर सही का निशान लगाना है। ग, लिंग के भेद होते हैं अ तीन, ब दो, स चार, ब दो, दो पर सही का निशान लगाना है। छठवां, सही कथन के आगे सही तथा गलत कथन के आगे गलत का चिन्ह लगाइए। क, सम्राज्ञी एक स्त्रीलिंग शब्द है, सही का निशान। ख, तिथियों के नाम पुल्लिंग होते हैं, गलत का निशान। ग, लिंग दो प्रकार के होते हैं, सही का निशान। नीचे दिए गए शब्दों के लिंग बदलिए। क, श्रीमान का स्त्रीलिंग श्रीमती, ख, अध्यापिका का पुल्लिंग अध्यापक, ग, बलवान का स्त्रीलिंग बलवती, घ, विद्वान का स्त्रीलिंग विदुषी, अंग तपस्वी का स्त्रीलिंग तपस्विनी। पेज थर्टी टू। चौथा, सही विकल्प पर सही का चिन्ह लगाइए। क, वचन के रूप होते हैं अ तीन, ब चार, स दो, दो पर सही का निशान लगाना है। ख, अनेक शब्दों का बोध जिनसे होता है उन्हें कहते हैं अ एक वचन, ब बहुवचन, स अनेक वचन, ब बहुवचन पर सही का निशान लगाना है। ग, हस्ताक्षर शब्द कौन सा वचन है? अ बहुवचन, ब सदा एक वचन, स सदा बहुवचन। सदा बहुवचन पर सही का निशान लगाना है। घ, भीड़ शब्द क्या है? अ सदैव एक वचन, ब सदैव बहुवचन, स बहुवचन। सदैव बहुवचन पर सही का निशान लगाना है, सदैव बहुवचन पर। अंग, एक शब्द का बोध कराने वाले शब्द कहलाते हैं अ एक वचन, ब बहुवचन, स इनमें से कोई नहीं। इनमें से कोई नहीं पर सही का निशान लगाना है। पांचवा, कोष्ठकों से उपयुक्त शब्द छांटकर रिक्त स्थान भरिए।
क, बाग में बहुत से फूल खिल रहे हैं, फूल फूलों में से फूल भरना है। ख, सेना जल्दी से आगे बढ़ी, सेना सेनाएँ में से सेना भरना है। ग, अलमारी में सभी पुस्तक विषयों की पुस्तकें रखी थीं, पुस्तकें पुस्तक में से पुस्तकें भरना है। घ, मेरी कक्षा में दस लड़कियाँ हैं, लड़की लड़कियाँ में से लड़कियाँ भरना है। अंग, वृक्ष की डाल पर तोता बैठा है, तोता तोते में से तोता भरना है। छठवां, नीचे दिए गए शब्दों से उनके एक वचन तथा बहुवचन रूपों को स्पष्ट करने वाले वाक्य बनाइए। क, साधु एक वचन का वाक्य बनाना है, साधु तपस्या कर रहा है। साधु बहुवचन का वाक्य, साधु तपस्या कर रहे हैं। घ, ख, बादल एक वचन का वाक्य, बादल गरज रहा है। बादल बहुवचन का वाक्य, बादल गरज रहे हैं। पेज थर्टी एट। निम्न में सही विकल्प पर सही का चिन्ह लगाइए। सही विकल्प पर सही का चिन्ह लगाइए। क, कारक शब्द वाक्य को देते हैं। अ शब्द, ब सुंदरता, स पूर्णता। पूर्णता पर सही का निशान लगाना है। ख, कारक के भेद हैं। अ छ, ब आठ, स तीन, ब आठ, आठ पर सही का निशान लगाना है। ग, कर्ता कारक की विभक्ति है। अ से, ब को, स ने, स ने पर सही का निशान लगाना है, ने पर। घ, से विभक्ति चिन्ह है। अ कर्ता व संप्रदान का, ब करण व अपादान का, स कर्म व कर्ता का, ब करण व अपादान का पर सही का निशान लगाना है। अंग, जुदाई का भाव कौन से कारक से प्रकट होता है? अ करण से, ब अपादान से, स कर्म से। ब अपादान से पर सही का निशान लगाना है। पांचवा, रिक्त स्थानों में सही कारक चिन्ह भरिए। में, की, से, पर, को। क, मीनू चारपाई पर बैठी है, पर भरेंगे क में। ख, यह गाड़ी श्याम की है, की भरेंगे। ग, रमन ने बिरजू को पत्थर से मारा, को भरेंगे ग में। घ, कमरे में सब सामान रख दो, घ में में भरेंगे। अंग, मजदूर ट्रक से सामान उतार रहे हैं, से भरेंगे।
होमवर्क है प्रश्न, पहला प्रश्न उत्तर याद करना है। दूसरा, सही विकल्प पर सही का चिन्ह लगाइए, याद करना है। तीसरा, रिक्त स्थान की पूर्ति याद करना है।